आज लुधियाना के CMC अस्पताल में diabetic retinopathy update और retina services का उधगातन किया गया जिसमें diabetic retinopathy के बारे में विस्तार से बताया गया इस मौके डाइबेटिक रेटीनोपैथी अपडेट और रेटीना सर्विसेस का घाटन सीरिल सर्जन डॉक्टर एसपी सिंग द्वारा किया गया इस मौके जानकारी देतेवे डाक्टर ने बताया कि आज के समय में डाइबेटिस के मरीजों की संख्या लगतार बढ़ती जा रहे हैं और डाइबेटिस का असर मरीजों की आखों पर भी पढ़ने लगा है जिसके चलते आज डाइबेटिक रेटीनोपैथी और रेटीना इसके बारे में बताने के लिए इसकी शुरुआत की गई जिसमें डायबटीस की मरीजों को चेक किया जाएगा और पता किया जाएगा कि इसके आखों में डायबटीस का कितना असर हुआ है ताकि उसका सही इलाज किया जा सके इस मौके जानकारी देते वे डॉक्टरों का और क्या कुछ कहना रहा देखिए ये पूरी रिपोर्ट इसमें हम कम्यूनिटी में जाकर जो डायबिटिक पेशिंस हैं उनकी आँखों को स्क्रीन कर सकते हैं कि उनमें डायबिटी का असर आया है के नहीं और जिन पेशिंस में असर आया है उनको हम यहां पर हर तरह के नई टेकनीक से ठीट कर सकते हैं चाहे वो लेजर हो चाहे इंजेक्शन हो चाहे सरजरी हो और इसके लिए हमारे पास अब डॉक्टर अरुन भटी है जो कि यहां के फाकुल्टी है और जो कि बांगलोर से इसमें ट्रेनिंग पा कर आए हैं अब वो इस सर्विसस को चलाएंगे इसको हैड करेंगे और जो भी वहार रेट है उनसे सबसे सबसेड़ाइस ट्रेट पे भी हम सर्जरी करते हैं यहां पर अच्छा जैसे बताया गया सबके दोरा कि आज हमारे हॉस्पिटल में यह नहीं सर्विसस शुरू की गई है रेटिनल सर्जरी के जो पढ़दे आंक का पढ़दा है उसकी सर्जिकल ट्रीटमेंट यह बहुत देर से इसकी जरूरत मसूस की जारी थी खास करके उन पेशेंट्स के लिए जो दूर हैं विलेजेज में हैं और जिनको स्क्रीनिंग की जरूरत हैं तो इस सुविधा से ऐसे होगा कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं गाउं में जाएंगे लोगों को स्क्रीन करेंगे और उसके बाद जरूरत मन लोगों को सर्जरी की सुविधा दी जाएगी खास करके उन पेशेंट्स के लिए भी जिनके पास फिनेंशली वो वीक हैं और फोर्ड नहीं कर सकते हमारे एंजियोज हैं उनके द्वारा भी इनकी हेल्प की जाएगी और मैं इस काम के लिए डॉक्टर रुपाली हमारे हैड है और उनके साथ उनकी टीम है डॉक्टर अरुन भट्टी जो ट्रेंड है इस सरजरी के लिए आंख के पड़दे की सरजरी के लिए उनको कॉंग्रेजलोइशन कहता हूँ और मेरी लोगों से हमारे जो सिटीजन्स हैं लुध्याना के उन सबसे अपील है कि वो आगे आएं डाइबटीज की आंखों की स्क्रीनिंग के लिए और समय रहते ही पता चलने के बाद उसका ट्रीट्मेंट भी किया जा सके तो इस सुवधा का ज्यादा से ज्यादा लाब उठायाना चाहिए सी एम सी हास्पिटल लुध्याना में तैंकियो और दूसरी जगह भी है पर इसमें खास बात ये है कि हमारे लोग जो मुबाइल सर्विस के थूरू लोगों के पास जा के गाउं में और दूसरे जगह पे स्क्रीन कर सकते हैं दूसरी जगह पे तो मरीजों को आप जाना पड़ता है खासकार कि गाउं में कैसे करेंगे तो इस सुवधा ये बस है हमारी रूरल सर्विस तो वो जा के वहां मरीजों को स्क्रीन करेगी ये बहुत दूर दूर हमारे पेरिफरल सेंटर है सारे लुधाने के गाउं पूरा अभी तो लुधाना डिस्टिक्स टार्ट करेंगे तो उसके बढ़ते जाएंगे दूसरे डिस्टिक्स में भी जैसे ऐसे समय के साथ बिलकुल सब को स्क्रीन करेंगे नहीं हमारी बड़ी गाड़िया है इसी काम के लिए नहीं हमारी वैन है जो बस है उसमें ट्रीटमेंट की भी फिसिलिटी है स्क्रीनिंग के भी विसिलिटी है उसके साथ और भी आंखों की जो प्रॉल्म हो उसकी भी स्क्रीनिग है एक बड़ी बस है इस काम के लिए हो थेंक यू थेंक यू लोदियोना से क्यामरमें जिस्मेंदर की साथ राजीश महरा की रिपोर्ट सेटी होम न्यूज